Good morning student, एक important discussion करना था, those who are planning for B.Tech, देखिए अभी आप लोगे 12th के exams हुए है, result awaited है, आने वाला है, और बच्चे जो physics, chemistry, maths लेके बैठने हैं, science background के जो students है वो B.Tech के लिए प्लान करेंगे, तो देखिए B.Tech में बहुत सारे courses है, थोना सा important discussion आप लोगों से करना है, बहुत सारे branches हैं, कौन सी ब्रांच कितनी important है, किस ब्रांच में कितने रुपए का placement होगा, free structure क्या होगा, यह सारी चीज़े बहुत important है, बच्चा B.Tech के लिए प्लान तो करता है, बड़ा confused रहता है, सर कौन सी ब्रांच में चूज करूँ, computer science, artificial intelligence, information technology, mechanical engineer, तो पता है, ब्रांचे इतनी सार कौन सा रहेगा, जो B.Tech के अंदर यह सारी चीज़े आपको ब्रांच करेगा, अब देखे देखे, सबसे पहले अपन चलते हैं, इसमें जो ब्रांचे दिखाए देरी आपको, computer science है, artificial intelligence है, information technology, mechanical, electrical, electronics, civil, की सारी ब्रांचे मिलेंगी, इनके उपर भी अपन discuss करते हैं, बोलते हैं, अगर आप लोगों ने सुना हो, बड़ा interesting subject है यह, जो management से relate करता है, basically मैं बहुत सारे college में as a guest पढ़ाने ही जा रहा हूँ, और यह माफावाला subject मैं पढ़ाता हूँ, जिसमें managerial economics and financial accounting आता है, तो जो B.Tech का बच्चा है, उसको commerce नहीं आती, बर उसको B.Tech second year, third year म सब्चेक्ट सा कोई भी ब्रांच नहीं तो सब में पढ़ना पढ़ता है, तो मैं बहुत सारे college में as a guest पढ़ा रहा हूँ, तो बच्चे मेरे से पढ़ते हैं इस subject, तो इसलिए B.Tech का मेरे को थोड़ा depth knowledge होगा है, college में जा रहा हूँ, तो पता है कौन सा college क्या पढ़ा रहा कौन से college में कितना placement हो रहा है, कौन सा college बेटर है, कौन सा नहीं है, तो सारे detail में discuss कर लूँगा, इसमें स्लेवर से demand, supply, production, market, उसके बाद में आपका पूरा-पूरा accounts आ जाता है, ratio, cash flow, fund पर बगर आता है, तो यह सारी चीजें हैं, उसके बाद थोड़ा सा मेरे बारे में discuss क कर लेता हूँ, basically, मेरा classes है, और मैं पढ़ाता भी हूँ, यह माफ़ाफ सब्जेक्ट बीटक बालोगों पढ़ाता हूँ, बाकि MBA, BB, B.com बालोगों पढ़ाता हूँ, basically, commerce background से हो, तो यह subject उसमें match हो जाता है, मेरा, ठीक है, इतना होने के बाद में, यहाँ पर आपको सारी सारी मेरा पूरा profile मिल जाएगा, PDF में, description में डाल रहा हूँ, link डाल दूँगा, वो डालोड कर लेना आप, यहाँ परा मेरा 16 years का जरनी है, from last 16 years I am working as a guest faculty in different colleges, 16 साल से पढ़ा रहा हूँ, उसका पूरा जरनी मिलेगा, कुछ अगर books वगरा माफा से डालोड करनी हूँ, तो मा इतना package लगेगा, उस branch में क्या मिलेगा, क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, तो उसको अपन clear करते हैं, अब मैं यहाँ से एक एक करके discuss कर रहा हूँ, सबसे पहला branch है, और सबसे important branch है, इस पर जितने star mark करने कर लो, computer science, आज जो demand में है न, वो सबसे ज़्यादा computer science demand म सारी की सारी companies, software पर आगी, application development पर आगी, अब किसी भी company को चाहिए क्या है, कि मेरे को app डवलप करनी है, Google है, Facebook है, Wipro है, TCS है, Infosys है, सब लोग कुछ ना कुछ software बनाना चाहते हैं, कुछ ना कुछ websites बनाना चाहते हैं, कुछ ना कुछ apps डिजाइन करना चाहते हैं, और आज देखें, इसमें computer science में क्या है, आप software developer बन जाएंगे, database administrator हो सकता है, game developer बन सकते हैं, network engineer बन सकते हैं, data analyst बन सकते हैं, companies कौन कौन सी इसकी, Infosys, Wipro, TCS, Google, Facebook, बहुत सारी companies है, तो selected आ रखी मैंने, placement 100% है, इसमें, यह मान के चलो ब्रांची ऐसी की 100% placement हो जाएगा, अब देख साल की experience की बाद में salary बढ़ जाती है, और वो 5 लाग पर मन तक जाती है, अगर Google, Facebook ले गए ना आपको, तो 8, 9, 10 लाग तक salary देदें, पर मत बाद कर रहो, एक महिने का salary 10 लाग तक जाते हैं, तो please, यह branch सबसे important है, demanding है, colleges में इसकी seat नहीं मिलती है, तो अगर किसी college में आपक साइन पर, that is artificial intelligence and data science, अब कुछ बच्चे बोलते हैं, सर, इसमें क्या है, मतलब यह क्यों पढ़ रहे हैं हम लोग, basically, जो artificial intelligence data science है, यह robotic concept है, जहां पर आप robot design कर रहे हो, आप robot design करना तो अलग चीज़ है, अब रोबोट को command देना अलग चीज़ है, आप जो कोई खिलोना बन सकें कि वो ऐसा करेगा, वैसा करेगा, तो यह सब artificial intelligence में आता है, आप जबर जस दिमांड है इसकी, Google, Facebook, Fipro, IBM, यह सारी कि सारी companies हैं इसके अंदर, आप यहां पर machine learning engineer बन सकते हैं, big data scientist, artificial intelligence engineer बन सकते हैं, robotic engineer बन सकते हैं, आप सुझो, package यहां बहुत बड़े हैं, डेड़ ला branch अगर आपको मिलता है, जहां जब college provide कर रहे हैं, first preferences branch को देना, यह दोनों branches बहुत important है, आपका computer science वाला और artificial intelligence, फिर आता है information technology बे, यह IT sector है, IT sector में अगर आप देखें, तो बैंगलोर में बहुत सारी companies मिलेगी, जो IT sector की है, ठीक है, इसमें IT में बैंक में लग सकते हैं, hospital, education institution institutes, facebook अगरा, IT analyst, software developer, system engineer, programmer बन सकते हैं, तो basically यह भी कहीं ना कहीं computer science से link करता है, और दूसरा इसका जो salary है, वो 50,000 से लेके 3 लेक जाता है, ठीक है, यह option भी better है, और लोग इस option को भी choose कर रहे हैं, ठीक है, अगर आपको यहाँ पर कहीं जाना है, यह branches लेनी है, college चूस करना engineering है, basically यहाँ पर automobile engineer बन सकते हैं, किस तरीके से car design होती है, car का engine कैसे work करता है, car के engine में कैसे design करते हैं, यह सारी चीज़ें आप यहाँ सिखते हैं, mechanical engineer, service engineer, mechanical designer, developer engineer, R&D, अब research and development बहुत important है, आज सारी की सारी car electronics में convert हो रही है, तो वा research and development की बहुत ज़्यादा ज़रत है कि ऐस बनाओ, जो best हो, mileage अच्छा निकाले, battery से चले, तो यह सारी concept, इसमें BMW, Honda, Suzuki, Tata, Mahindra, जितनी भी automobile companies हैं, वहाँ आपकी job लग सकती है, mechanical engineer में अगर आपको interest है, तो आप इसमें जा सकते हैं, package बहुत अच्छे हैं, इसके, per month 80,000 से 5,000 तक का, बच्चे बोलते हैं, package कब मिलें के बाद में, आपको इस packages मिलने शुरू जाएगे, बट कम से कम 2 साल तो लगेंगे, तब उस level के package पे आप पहुझ होगे, as a training है, package नहीं है, बट training complete होने के बाद में, ऐसे packages आपको मिलने जितना, next point दिखाए देगा आपको, that is electrical engineering, बड़ा interesting है, electrical engineering क्या है, कुछ लोग बोल आपको electronic product खोलोगे, तो circuit board होता है, तो circuit board कैसे बनता है, वो design करना सिखाते है, बहुत technical game है यह, तो इसका भी demand है, बट जो CS वाला demand है उतना नहीं रहता, एक तरह के से hardware का concept आ गया, और वो CS वाला artificial intelligence का software का concept होता है, इसमें आप लोग electric manager बन सकते हैं, उसके बाद में, water treatment के यह सब हो जाएगा, इसमें railway में, banks में, hospital में, यहाँ जोब लग सकती है, 35,000 से 1 लेक तक का packages में मिल जाते हैं, फिर next आपका है, that is electronics and communication industry, अब यह बड़ा interesting है, अगर आप से electronic and communication engineering देखेंगे न, तो इसके अदर communication वाला part देखो, communication वाला part अगर आप देखेंगे, तो जितनी भी टेलिकॉम सेटर की कंपनीज है, भारती ATL, BSNL, Vodafone, Reliance, MTNL, तो यहाँ पर ऐसे engineers की ज़रत पढ़ती है, बिसे किले आपने देखो, को टावर लगते हैं, बड़े-बड़े, तो टावर सेट कैसे होगा, यह सारा का सारा, आप यह electronic engineers करते हैं, communication engineers करते हैं, इसमें आप electronic engineer हो गया, technicians हो गया, network programmer हो गया, service engineer हो गया, यह वाली jobs आपको लग सकती है, तो यहाँ भी package 50,000 से 1 lakh पर मन तक जाता है, बड़ एक दू साल के experience के बाद जाएगी सारे packages, एक है civil वाला है, ठीक है, इसके अदर भी jobs होती है, कुछ colleges इसको रखते हैं, option को, कुछ colleges civil वाल option नहीं रखते हैं, क्योंकि इतना demanding नहीं है, अभी market में, अब civil के अंदर क्या है, basically यहाँ पर आप designer बन सकते हैं, जिसको अपन बोल सकते हैं, site designer, road construction, civil construction, technical director, आप समझे में क्या बढ़ रहा हो, जहाँ पर कोई road बनाना है, building बनानी है, bridge बनानी है, तो महाँ civil engineers की ज़रत पढ़ती ह लार्सन और टूग्रो हो गया, टाटा प्रोजेक्ट्स हो गया, जो construction companies है ना, वो सारी की सारी companies ऐसे लोगों को रखती है, 50,000 से 1 लेक तक पर मंद का package जाता है, तो देखो, सारी की सारी branches important ही, पर कुछ branches है, जिनके demand बहुत ज़्यादा है market पे, तो आप focus उन पे करना, डू colleges का जो fee structure है, यह मान के चलो 70,000 माननों, maximum 75,000 पर एनम बतारों, इस से ज़्यादा अगर college में आप B.TEC का फीज दे रहो तो बहुत ज़्यादा है, maximum fee 75,000 इस से ज़्यादा देने की ज़रत नहीं है, और दूसरा college अगर आपको सर्च कर रहे हो, तो मैं इंडिया लेवल पे आपको सारे colleges बता दूँगा, best college call से, कम से कम fees में, with 100% placement, मैं बार बार रिपीट करा हूँ, सबसे important चीज है 100% placement, तो अगर किसी बच्चे को किसी college की requirement हो, मेरा number है, 773-773-360, आप कभी भी call कर सकते हैं, अगर मानलों, मैं call नहीं उठा पाता हूँ, क्योंकि आदिया टाम में कॉल कर लूगा, okay, best of luck, अच्छे से पढ़ा ही करना, BTEC का, और अच्छा college चूज करना, जहाँ आपका placement बगरा लग जाए, अगर कोई problem आती है, तो आप मेरे से discuss कर सकते हैं, okay, best of luck,